कल मथुरा वृंदावन से आने वक्त मैं एक ढाबे पे ठहरा था। मैंने देखा वहाँ के जो शेफ़ हैं वो हरे प्याज को कुछ इस तरीके से कटिंग कर रहे थे। मैं उन शेफ़ के पास गया और उनसे पूछने लग गया कि शेफ़ साहब, आप ऐसे क्यों कर रहे हो हरे प्याज के साथ? आप बता सकते हो ये क्या बना रहे हो आप, या फिर पूरी recipe आप ख़राब करने वाले हो? शेफ़ साहब ने बताया कि नहीं बेटा, मैं बिल्कुल भी recipe ख़राब नहीं करूँगा और ये बहुत ही यूनिक recipe है जो हमारे ढाबे में चार चांद लगाने का काम करता है। मैंने बोला शेफ़ साहब जी, मुझे भी बता दोगे ये recipe कैसे बनकर तैयार होती है? दरअसल बात यह है कि मेरे साथ कुछ चटोरे जुटे पड़े हैं, उनको भी बताना है कि हरे प्याज से कौन सी recipe बनकर तैयार होती है, नहीं तो ये मेरे चटोरे दोस्तों ऐसे ही रह जाएंगे। तो शेफ़ साहब ने बताया हाँ बिल्कुल ज़रूर बताऊंगा, उसके लिए आपको प्याज ले लेना है और ऊपरी निचले हिस्से को थोड़ा तो कटिंग करके हटा लेना है और इस तरीके से कैंची की मदद से इसके जो हरे पत्ते हैं उसको कटिंग करके तैयार कर लीजिए। लेकिन शेफ़ साहब ने बताया कि ध्यान रहे इसके छोटे-छोटे पीसेस ही कटिंग हो इस तरीके से, ताकि एक बढ़िया तरीके से आपको स्वाद दे सके। मैंने बोला ठीक है शेफ़ साहब जी, लेकिन ये ऐसे पूरा प्याज ख़राब नहीं होगा तेल के साथ जब हम इसको तल रहे हैं तो इससे तो प्याज पूरा ख़राब हो जाएगा। लेकिन शेफ़ साहब ने बताया नहीं, प्याज बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, इसको हम ज़्यादा तलने वाले भी नहीं हैं और बहुत ही यमी तरीके से तैयार होगा, जिससे इसका कच्चापन जो है वो दूर हो जाएगा और ये बढ़िया तरीके से पककर तैयार हो जाएगा, इसीलिए हम तेल के अंदर इसको तैयार कर रहे हैं। मैंने बोला वो तो ठीक है। और फिर देखा शेफ़ साहब इसके अंदर मूंगफली मिलाना शुरू कर दिए। मैंने बोला कि कच्चा प्याज तक तो सही था, लेकिन ये कच्ची मूंगफली आप क्यों मिला रहे हो इसके अंदर? उन्होंने बताया कि ये कच्ची मूंगफली जो है ये फ्लेवर बहुत ही बढ़िया निकाल कर देता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगा। मैंने बोला और क्या-क्या मटेरियल मिलाओगे ये तो बता दो। तो उन्होंने बोला ज़्यादा मटेरियल इसके अंदर मिलाना नहीं है, बस नॉर्मली मिलाना है, जैसे कि दो हरी मिर्च कटिंग करके इसके अंदर डाल लीजिए और इन सारे मटेरियल को आपको धीरे-धीरे फ्राई करके तैयार कर लेना है। बिल्कुल अपने गैस के फ्लेम को बिल्कुल धीरे रखना है, बिल्कुल कम रखना है और इन सारे मटेरियल को अच्छी तरीके से आपको फ्राई करके तैयार कर लेना है। मैंने बोला ठीक है, और क्या मटेरियल मिलाओगे इसके अंदर? तो बोले बस बेसिक से जैसे कि अदरक लहसुन ये सारे मटेरियल आपको मिला लेना है। तो आपको धीरे-धीरे ये सारा मटेरियल आपको डालना है और देखते हैं ये हरे प्याज से क्या बनकर तैयार होता है, जो कि शेफ़ साहब के ढाबे में चार चांद लगाने का काम कर रहा है। मैंने बोला ठीक है भाई शेफ़ साहब जी, आप बताओ अब आगे क्या करना है। तो उन्होंने बताया इसको बढ़िया तरीके से आप तलकर तैयार कर लीजिए। लेकिन दोस्तों आप मुझे गैस करके ज़रूर बताना ये आखिरकार बनकर क्या तैयार होने वाला है और ऐसी कौन सी recipe होगी जो कि अभी तक हमने नहीं बनाई है हरे प्याज से।
और फिर देखा प्याज के अंदर एक बढ़िया कलर आना शुरू हो चुका था, मूंगफली भी बढ़िया तरीके से पकना शुरू हो चुका था। फिर मैंने शेफ़ साहब से पूछा कि ये कितना देर तक तलना है ये तो मुझे बता दो। उन्होंने बताया कि प्याज जब तक अच्छी तरीके से पक ना जाए तब तक आपको इसको अच्छी तरीके से तलकर तैयार कर लेना है। मैंने बोला ठीक है। तो उन्होंने बताया कि ये अच्छी तरीके से रोस्ट हो जाएगी, जिससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर निकल कर आएगा और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगा। मैंने बोला ठीक है। और धीरे-धीरे प्याज के अंदर एक बढ़िया कलर भी आना शुरू हो चुका था और बढ़िया तरीके से पककर तैयार भी हो चुका था।
और इसको इसीलिए तला जा रहा है दोस्तों ताकि प्याज का कच्चापन दूर हो जाए और मूंगफली को तलकर इसलिए तैयार कर रहे हैं जिससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया निकल कर आए। अब देखिए प्याज अच्छी तरीके से तैयार हो चुकी है और मूंगफली भी बढ़िया तरीके से तैयार हो चुका है। तो उसको हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको हम निकाल लेंगे और किसी ऐसी छलनी में निकालेंगे जिससे इसके अंदर से जितने भी तेल हैं वो आसानी से निकल जाए। तो इस तरीके से आप बड़ी आसानी से निकाल कर तैयार कर सकते हैं। और देखिए कितना बढ़िया तरीके से ये तैयार हो चुका है और बहुत ही बढ़िया तरीके से ये रोस्ट हो चुका है। देखिए इसके अंदर से कितना बढ़िया आवाज़ निकल कर आ रहा है। और ये देखिए दोस्तों लहसुन भी है जो हमारा अच्छी तरीके से पककर तैयार हो चुका है। अब क्या करेंगे, इसको हम थोड़ी देर के लिए ठंडा कर लेंगे और जैसे ही ये ठंडा होगा दोस्तों हम इसको क्या करेंगे, मिक्सी जार के अंदर डाल देंगे और इसके अंदर डाल देंगे हम चाट मसाला, जिससे फ्लेवर बढ़िया निकल कर आता है। अगर आपके पास नींबू हो तो नींबू डाल सकते हैं और उसके बाद स्वाद अनुसार इसके अंदर नमक डाल दीजिए और थोड़ा सा आपको पानी मिला लेना है जिससे ये बढ़िया तरीके से तैयार हो जाए। करीबन आधे कप के करीब आपको पानी मिलाना है इसके अंदर और इसको अच्छी तरीके से ग्राइंड करके तैयार कर लीजिए। अब देखिए दोस्तों कितना बढ़िया लग रहा है और कितना टेस्टी लग रहा है खाने में, सो यमी और बहुत ही बढ़िया होगा दोस्तों। एक बार बनाओगे तो बार बार बनाकर ज़रूर खाओगे इस चटपटी चटनी को आप। तो हरे प्याज और मूंगफली की चटनी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप अपने तरफ से लाइक जरूर करना। अपना कीमती समय देने के लिए thank you so much दोस्तों। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई चटपटी रेसिपी के साथ। उसके लिए चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर फॉलो कर लेना।